नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. महिला विकास निगम की चेयरपर्सन बबीता फोगाट को किसानों ने काले झंडे दिखाए तथा जमकर विरोध प्रदर्शन किया। पुलिस ने कड़ी मशक्कत के बाद बबीता फोगाट को वहां से निकाला। बबीता फोगाट केंद्र में भाजपा सरकार के सात साल पूरा होने पर सरकार की नीतियां बताने व मास्क वितरण के लिए विधानसभा के गांव का दौरा कर रही थी। रविवार को भाजपा नेत्री एवं महिला विकास निगम की चेयरपर्सन बबीता फोगाट बिरही कला पहुंची तो दर्जनों किसान, मजदूर व सामाजिक संगठनों ने कृषि बिलों के विरोध में बबीता की गाड़ी का घेराव किया तथा काले झंडे दिखाए। देशवासियों के लिए राहत की खबर है, हरियाणा में कोरोना संक्रमण की रफ्तार कम होने लगी है। प्रतिदिन कोरोना केसों की संख्या घट रही है, वहीं ठीक होने वालों का आंकड़ा भी बढ़ रहा है। रविवार को प्रदेश में कोरोना के चौदह सौ बावन केस सामने आए और नवासी लोगों की मौत हो गई। वहीं तीन हज़ार तीन सौ सत्तर लोगों ने कोरोना को मात दी। इस समय इक्कीस हज़ार सतासी एक्टिव केस हैं और रिकवरी दर छियानवे दशमलव एक दो प्रतिशत पर पहुंच चुकी है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने 20 साल से अधिक समय से किराए या लीज अथवा लाइसेंस फीस पर चल रही पालिकाओं की दुकानों व मकानों की मलकियत उन पर काबिज व्यक्तियों को देने की घोषणा की है। इसके लिए एक नीति बनाई गई है, जिसके अंतर्गत काबिज व्यक्ति को मालिकाना हक के लिए कलेक्टर रेट से भी कम रेट की अदायगी करनी होगी। मुख्यमंत्री यह घोषणा रविवार को डिजिटल प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए की। हरियाणा में एक हफ्ते के लिए लॉकडाउन फिर से बढ़ाया गया। सात जून तक लागू रहेंगी पाबंदियां। लॉकडाउन के नियमों में भी राहत दी गई। सीएम मनोहर लाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जानकारी दी। वहीं दुकान खोलने के समय में बदलाव किया गया। अब सुबह नौ से तीन बजे तक खुलेंगी दुकानें। दक्षिण हरियाणा के रेवाड़ी और महेंद्रगढ़ में कोरोना कमजोर पड़ने लगा है। रेवाड़ी में कोरोना से एक भी मौत नहीं हुई तो वहीं महेंद्रगढ़ में अवश्य दो लोगों की मौत हुई है। रेवाड़ी में बावन लोग कोरोना पॉजिटिव आए हैं, वहीं महेंद्रगढ़ में मात्र उनतालीस लोग कोरोना पॉजिटिव आए हैं। पिछले तीन दिनों से रेवाड़ी और महेंद्रगढ़ जिले में पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा दो अंकों में चल रहा है। इससे साफ है कि जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग कोरोना की चेन तोड़ने के लिए जो कदम उठा रहा है, उसके साथ सकारात्मक परिणाम सामने आ रहे हैं। बावजूद अधिकारी अभी भी लोगों को जागरूक करते हुए कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का पालन करने की समझाइश दे रहे हैं। देश दुनिया में सांस्कृतिक पहचान रखने वाला जयपुर अपने अंदर हेरिटेज, वास्तुकला, संस्कृति और ऐतिहासिक विरासत को समेटे हुए है। यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज सिटी में शामिल गुलाबी नगरी जयपुर भारत के खूबसूरत शहरों में से एक है। यहाँ घूमने आने वाले देशी विदेशी सैलानियों के लिए सबसे पसंदीदा पर्यटन स्थलों में से एक हवा महल है। नौ सौ तिरपन जालीदार झरोखों वाला यह हवा महल आठ साल बाद फिर से चमकेगा। लॉकडाउन में हवा महल में निखार लाने के लिए रंग रोगन का काम चल रहा है। ऐसे में लॉकडाउन हटने के साथ ही शहरवासी और यहाँ आने वाले सैलानी इसका दीदार कर सकेंगे।
पंजाब नेशनल बैंक यानी पीएनबी घोटाले के आरोपी मेहुल चौकसी के जल्द भारत प्रत्यर्पण की उम्मीद बढ़ गई है। एंटीगुआ के प्रधानमंत्री गैस्टन ब्राउन के मुताबिक भारत ने एक प्राइवेट जेट के ज़रिए डोमिनिका सरकार को चौकसी के प्रत्यर्पण के दस्तावेज़ भेजे हैं। चौकसी इस वक्त डोमिनिका की जेल में बंद है। हालाँकि चौकसी को लेकर भारत की तरफ़ से अभी तक कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है। इससे पहले शनिवार को चौकसी की डोमिनिका की जेल से पहली तस्वीर सामने आई थी। सलाखों के पीछे कैद चौकसी स्काई कलर की टी शर्ट में दिख रहा है। उसके चेहरे पर डर और भय साफ़ देखा जा सकता है। उसके बाईं आँख में चोट के निशान भी दिख रहे हैं। उसकी आँख लाल है, साथ ही उसके हाथ में भी चोट के निशान देखे जा सकते हैं। उसके वकीलों ने दावा किया है कि चौकसी से मारपीट की गई है। ब्रिटिश वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि कोरोना वायरस चीन की वुहान लैब से ही निकला और इसके प्राकृतिक तौर पर चमगादड़ों से फैलने के कोई सबूत सामने नहीं आए। नया दावा चीन की पहले से ही बढ़ी हुई मुसीबतों में इजाफा करने वाला है। अमेरिका और कुछ पश्चिमी देश पहले ही कोरोना वायरस के ओरिजिन यानी इसके फैलने की शुरुआत और चीन के दावों पर सवालिया निशान लगाते रहे हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने तो बाकायदा देश की खुफिया एजेंसियों से 90 दिन में रिपोर्ट तलब की है। अब ब्रिटिश वैज्ञानिकों के खुलासे ने चीन पर शक और सवाल बढ़ा दिए हैं। दूसरी तरफ़ चीन ने सिर्फ़ एक बयान जारी कर चुप्पी साध ली है। देश के सबसे बड़े बैंक यानी state bank of India SBI ने नॉन होम ब्रांच से कैश विड्रॉल की लिमिट में बदलाव किया है। यह बदलाव कोरोना महामारी को देखते हुए किए गए हैं ताकि ग्राहक अपने करीब की ब्रांच से ज़्यादा रकम की निकासी कर सके। बैंक ने सोशल मीडिया के ज़रिए जानकारी देते हुए बताया है कि नॉन होम ब्रांच यानी अपनी घरेलू शाखा से अलग शाखाओं से पैसे निकालने की सीमा को बढ़ा दिया गया है। यह बदलाव सिर्फ़ 30 सितंबर 2021 तक मान्य होंगे। नए नियमों के मुताबिक सेविंग बैंक पासबुक के साथ विड्रॉल फॉर्म के ज़रिए अपने नाम पर अब प्रतिदिन पच्चीस हज़ार रुपये तक नकद निकाल सकते हैं। ग्राहक चेक के द्वारा अपने नाम पर एक लाख रुपए प्रतिदिन तक निकाल सकते हैं। थर्ड पार्टी के द्वारा यानी सिर्फ़ चेक के ज़रिए पैसा निकालने की सीमा पचास हज़ार की गई है। नौकरी पेशा लोगों के लिए प्रोविडेंट फंड यानी पीएफ से जुड़ी एक बड़ी खबर है। अब नौकरी देने वाली कंपनी को पीएफ खाते के आधार से वेरीफाइड करना होगा। नया नियम एक जून से ही लागू हो जाएगा। नए नियम के मुताबिक अगर नौकरी देने वाली कंपनी यानी एम्प्लॉयर ऐसा करने में असफल रहती है तो इससे सब्सक्राइबर के अकाउंट में एम्प्लॉयर का योगदान रोका जा सकता है। ऐसे में सब्सक्राइबर्स के लिए अपने पीएफ अकाउंट को आधार से लिंक करना महत्वपूर्ण हो गया है। साथ ही सब्सक्राइबर्स का यूएएन भी आधार से वेरीफाइड होना अति आवश्यक हो गया है। Punjab state power corporation limited यानी पी पीसीएल ने असिस्टेंट लाइनमैन समेत करीब 2000 पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। इस रिक्रूटमेंट ड्राइव के ज़रिए कुल 2632 पदों पर भर्ती की जाएगी। इन पदों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस 31 मई से शुरू होगा। इच्छुक कैंडिडेट्स 20 जून तक ऑफिशियल वेबसाइट यानी pspcl.in के ज़रिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए आवेदन करने वाले कैंडिडेट्स के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग अलग तय की गई है। ऐसे में पदानुसार योग्यता की जानकारी के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखें। आवेदन करने वाले कैंडिडेट्स की उम्र 18 से सैंतीस साल के बीच होनी चाहिए।